नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज हम भौतिक विज्ञान से संबंधित 15 महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आए हैं। आने वाले एग्जाम के लिए यह 15 महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है उपकेंद्रण, विसरण, अपकेंद्रण, अपोहन। वॉशिंग मशीन अपकेंद्रण सिद्धांत पर कार्य करता है। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही है। जब लिफ्ट नीचे जाती है तब होता है, और कैसी जानी है? त्वरण के साथ जानी होनी चाहिए। तो त्वरण के साथ ऊपर, समान गति से नीचे, समान गति के साथ ऊपर और त्वरण के साथ नीचे। तो त्वरण के साथ नीचे जाएगा तभी प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होगा। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरते रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? पास्कल का सिद्धांत पर, आर्किमिडीज का सिद्धांत पर, गुरुत्वाकर्षण का नियम, इनमें से कोई नहीं। तो हम देखते हैं कि लोहे की सुई डूब जाती है पानी में लेकिन जहाज तैरते रहता है। यह आयतन का खेल है, जिसका आयतन ज़्यादा होगा वो पानी में तैरेगा। तो ये जो है आर्किमिडीज सिद्धांत पर कार्य करता है। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? ये गिलास है, इसके अंदर बर्फ तैर रहा है, तो जब यह पिघलेगा तो पहले जितना था उतना ही रहेगा। तो पहले ऑप्शन देख लेते हैं, बढ़ेगा, कम होगा, पहले बढ़ेगा फिर कम होगा, उतना ही रहेगा। तो इसमें सही जवाब होगा उतना ही रहेगा। भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा, अधिक लंबा वही रहेगा, गोलाकार अधिक छोटा। तो इसका जवाब होगा वही रहेगा। निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? न्यूटन मीटर किसकी इकाई नहीं है? तो बल की नहीं है। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी, का भार घट जाएगा, का भार बढ़ जाएगा, की ऊर्जा कम हो जाएगी। तो इसमें हम देख पा रहे हैं कि वस्तु को अब जब हम गर्म करते हैं तो उसकी चाल बढ़ जाती है। इनमें से कौन ऊष्मा का मात्रक नहीं है? ऊष्मा का मात्रक नहीं है पूछा गया है। कैलोरी तो है, जूल भी है, किलो कैलोरी भी है। ये डिग्री सेल्सियस नहीं है, डिग्री सेल्सियस जो है ताप का मात्रक है। यदि हम ताप को मापते हैं तो डिग्री सेल्सियस में मापते हैं। जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप घट जाता है, बढ़ जाता है, न घटता है, न बढ़ता है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब होगा बढ़ जाता है। चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? समुद्र तट पर, शिमला में, माउंट एवरेस्ट पर, समुद्र की गहराई पर। तो इसका जवाब होगा माउंट एवरेस्ट पर। वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है कहा जाता है हिमांक, त्रिकबिंदु, क्रांतिक ताप, क्वथनांक। जब बर्फ, पानी और वाष्प संतुलित अवस्था में रहता है तो उसे हम त्रिकबिंदु कहते हैं। ऐसा एक बिंदु मिलता है उसे हम त्रिकबिंदु कहते हैं। किसी द्रव का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान बढ़ेगा, अपरिवर्तित रहेगा, तेजी से बढ़ेगा, घटेगा। तो इसका जवाब होगा घटेगा। निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है पनडुब्बी में, अतिचालकता में, रॉकेट में और तुषार मुक्त। तो जब हम रॉकेट प्रणोदन करते हैं तब हम निम्न तापी इंजन का उपयोग करते हैं। तो इसका सही जवाब होगा रॉकेट प्रौद्योगिकी में। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, हीलियम, धूलकण। तो इसका जवाब होगा धूलकण। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है विवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण। तो आकाश का नीला रंग दिखाई देना प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। थैंक यू दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।